Andaman और निकोबार द्वीप समूह से पूर्व सांसद और बीजेपी उम्मीदवार Bishnu Pada Ray Congress पर बड़ा हमला बोला है। उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री Pandit Jawaharlal Nehru पर देश विभाजन का असली जिम्मेदार बताया और कांग्रेस को देश विरोधी करते हुए आरोप लगाया है। उन्होंने एक बयान में कहा, उत्तरी अंडमान द्वीप समूह का हिस्सा रहे कोको द्वीप उन्होंने म्यांमार को उपहार में दिया था। यह द्वीप इस समय चीन के सीधे नियंत्रण में है, जिसका उपयोग चीन भारत की जासूसी करने के लिए करता है। साथ ही कहा कि सत्तर साल से कांग्रेस सत्ता में थी, लेकिन उन्हें इन द्वीपों की चिंता कभी नहीं हुई। आज मोदी सरकार कैंपबेल खाड़ी में चीन का मुकाबला करने के लिए एक शिपयार्ड और दो रक्षा हवाई अड्डों का निर्माण कर रही है। विष्णुपदा ने कहा कि कांग्रेस ने एक भी नेता कभी वहां नहीं गया, लेकिन पीएम मोदी यहां नियमित रूप से आते रहते हैं। आपको बताते चलें कि सिर्फ कोको द्वीप ही नहीं, बल्कि इससे पहले बीजेपी कोचतीव द्वीप को लेकर भी कांग्रेस पर हमलावर रही है। इस मुद्दे को बीजेपी ने गंभीरता से उठाया है। हाल ही में पीएम मोदी ने कोचातीवु द्वीप को लेकर कांग्रेस पर हमला बोला था। पीएम मोदी ने कहा कि कांग्रेस ने कोचातीवु द्वीप को श्रीलंका को देकर मां भारती का एक अंग काट दिया। बता दें कि उन्नीस सौ चौहत्तर में भारत और श्रीलंका ने मैरीटाइम समझौता हुआ था। इसमें कोचतीव द्वीप को श्रीलंका को दे दिया गया था। इस समय देश में इंदिरा गांधी की सरकार थी। बीजेपी का कहना है कि कांग्रेस ने देश के साथ गद्दारी की है। उन्नीस सौ चौहत्तर में देश में इंदिरा गांधी की सरकार थी। तमिलनाडु में डीएमके के मुख्यमंत्री एम करुणानिधि जी थे। पूर्व पीएम इंदिरा गांधी जी की तरफ से एक आदेश आता है कि कोचतीव टापू को तत्काल प्रभाव से श्रीलंका को सौंप दिया जाए। उन्होंने बिना किसी चर्चा किए उसे श्रीलंका को दे दिया। देश की अखंडता, एकता के खिलाफ इतना बड़ा कदम उठाया गया और डीएमके आज भी उसी कांग्रेस के साथ गठबंधन में है। अब देखना यह है कि भाजपा दो हज़ार चौबीस के रण में कोको कोचतीव जैसे मुद्दों को कैसे भुना पाती है। क्या दक्षिण के द्वार भाजपा के लिए खुल जाएंगे कि इन सब मुद्दों के बाद भी दक्षिण दुर्ग को भाजपा नहीं जीत पाएगी?